हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे स्टॉक मार्केट के ऊपर और ये एक अपडेट आ रही है और ये रिपोर्ट जो है बाज़ार बंद होने के बाद की है, तो इसको आप पहले तो देख सकते हैं कि स्टॉक मार्केट के बबल पर बहस sebi के बाद अब आरबीआई बुलेटिन ने बढ़ाई टेंशन। पिछले हफ्ते जो है sebi का भी जो है वो news आई थी, वो हमने शेयर की थी और इसी वजह से कहीं ना कहीं जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि बाज़ार के अंदर पिछले हफ्ते भी थोड़ा सा प्रेशर था और आज भी जो है अभी भी बाज़ार जो है थोड़ा सा प्रेशर में आ रहा है। लेकिन आप यह पहले तो रिपोर्ट ज़रूर देखें। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसी जानकारी के लिए। ज़्यादातर हम हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। इस रिपोर्ट की तारीख और टाइम आप देख सकते हैं कि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड sebi के बाद, यानी कि sebi के बाद अब केंद्रीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने जो है शेयर बाजार में स्मॉल और मिड कैप स्टॉक के बबल पर चिंता जाहिर की है। रिजर्व बैंक ने अपने मंथली बुलेटिन में कहा कि समय समय पर करेक्शन के बावजूद स्टॉक मार्केट बुल पैटर्न पर चल रहा है। लार्ज कैप तेज़ी से बढ़ रहे हैं, लेकिन मिड और स्मॉल कैप में और ज़्यादा तेज़ी है। मतलब कि आपने देखा होगा कई शेयर मतलब कि एक अच्छी खासी छलांग मार जाता है, यहाँ पर जो अच्छी खासी तेज़ी आ चुकी है, ऐसा यहाँ पर मुझे लग रहा है, बताए चर्चा हो रही है। आगे देखें कि बता दें कि sebi चेयरपर्सन माधवी पुरी बुच ने भी कुछ दिनों पहले मिड और स्मॉल कैप के बबल पर चिंता जाहिर की थी और इसके ऊपर हमने वीडियो भी बनाया था, चाहे तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। तब भी मार्केट के अंदर प्रेशर था। साथ साथ आगे देखते हैं कि इसके बाद शेयर बाजार में बड़ी गिरावट देखी गई थी। जो पिछले हफ्ते गिरावट थी वो इसी रीजन से जो है आई थी, I think यहाँ पर उसी ऐसा ही लग रहा है, तब हमने चर्चा भी की थी इसके ऊपर। और आगे देखते हैं कि रुपया और निवेश पर बुलेटिन में क्या है। तो केंद्रीय रिजर्व बैंक ने यानी कि आरबीआई ने कहा कि भारतीय इक्विटी में एफपीआई की हिस्सेदारी दशक के निचले स्तर यानी कि 16.3% पर आ गई है, जो म्यूचुअल फंड सहित घरेलू संस्थानों द्वारा बढ़ी हुई खरीदारी का संकेत है। रिजर्व बैंक के मुताबिक रुपया सबसे कम अस्थिर मुद्राओं में से एक है और इसमें लगातार तेजी आ रही है। इसमें कहा गया है कि अक्टूबर दिसंबर 2023 की अवधि के दौरान प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में साल दर साल 11.4% की बढ़ोतरी से भारतीय रुपया मजबूत हुआ है। केंद्रीय बैंक ने कहा कि वैश्विक बॉन्ड सूचकांकों में भारतीय सोवरेन बॉन्ड को शामिल करने से ऑफशोर रुपया मूल्य वाले बॉन्ड की मजबूत मांग बढ़ रही है। बता दें कि आरबीआई बुलेटिन में घरेलू और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं पर विचार होते हैं, हालांकि यह रिजर्व बैंक के आधिकारिक विचार नहीं होते हैं।
और ऐसी जानकारी के ऊपर भी आप जो है नज़र रखा करें, ये भी क्योंकि काफ़ी यूज़फुल रह सकती है। और इसीलिए हमने कई बार कहा है, खास करके मिड कैप और स्मॉल कैप की बात करें तो हमेशा हम कहते हैं कि जब स्टॉक के अंदर ट्रेड करते हैं तो स्टॉप लॉस का इस्तेमाल जो है हमेशा करना चाहिए, स्टॉप लॉस हमेशा रखना चाहिए, चाहे आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स। जो लॉन्ग टर्म मतलब कि अगर कोई खरीदारी करते हैं तो उसका स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा बड़ा जो है रखना है तो रख सकते हैं। और वहाँ पर भी अगर देखें तो अगर दो से तीन बार अगर आप खरीदी करते हैं इस तरह थोड़ा थोड़ा करके तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, कोई भी शेयर हो, ऐसा मुझे लग रहा है। जैसे इसके मतलब कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है वो काफ़ी बेहतर रह सकता है। अब आगे देखते हैं कि स्टॉक मार्केट के बबल पर चिंता। तो हाल ही में sebi की चेयरपर्सन माधवी पुरी बुच ने बताया कि बाजार नियामक को एसएमई कैटेगरी के शेयर कीमतों में हेराफेरी के संकेत मिले हैं। एसएमई आईपीओ जो आते हैं उसकी आई थिंक यहाँ पर बात हो रही है। और उनके मुताबिक ये हेराफेरी आईपीओ के अलावा सामान्य रूप से शेयरों की खरीद बिक्री दोनों में है, उसमें भी यहाँ पर है, यहाँ पर इसकी आशंका जताई थी आई थिंक यहाँ पर यही बात हो रही है। अब आगे देखते हैं कि sebi चेयरपर्सन बुच ने कहा कि हम मामले को देख रहे हैं, अगर गलत मिला तो एडवाइजरी जारी की जा सकती है। बाजार के बबल पर sebi ने स्मॉल कैप और मिड कैप निवेशकों के हितों की रक्षा के लिए एक प्रणाली बनाने के संकेत दिए थे। म्यूचुअल फंड निकाय सर्कुलर, तो बीते 27 फरवरी को म्यूचुअल फंड उद्योग निकाय एसोसिएशन फॉर म्यूचुअल फंड्स ने sebi से प्राप्त ईमेल के आधार पर सर्कुलर जारी किया है। एएमएफआई के मुताबिक sebi ने सलाह दी है कि स्मॉल और मिड कैप शेयरों में उछाल को देखते हुए म्यूचुअल फंडों को इन योजनाओं में निवेशकों की सुरक्षा के लिए एक नीति बनानी चाहिए। तो ये इसकी पूरी की पूरी रिपोर्ट है। तो इसका मतलब मिड कैप स्मॉल कैप का मतलब कि जो है सभी शेयर की बात यहाँ पर आई थिंक नहीं, कुछ अच्छे शेयर भी हो सकते हैं। तो इसके ऊपर मतलब कि आप थोड़ा सा सतर्क रहे तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, क्योंकि कई शेयरों के अंदर जो है अच्छी खासी तेज़ी हालांकि जो है आ चुकी थी, उसके बाद एक करेक्शन भी अच्छा खासा आ चुका था। और इसीलिए हम कई बार बात करते हैं कि स्टॉप लॉस का इस्तेमाल हमेशा करना चाहिए। तो ये आज की ये जानकारी थी और इसको हमने शेयर किया। और अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.